गाइज़ मैं जो है वो कई सालों से अलग-अलग तरह के Rechargeable cells यूज़ कर रहा हूँ। मेरे पास जो भी गैजेट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल आपके एसी के रिमोट हो गए, आपके मल्टीमीटर हो गए, आपके स्मार्ट डिवाइसेस हो गए या खिलौने हो गए, जो भी सारी चीज़ें हैं वो Rechargeable cell से ही चलती हैं। क्योंकि एक तो ये जो Rechargeable cell हैं गाइज़, ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट होते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये जो सेल होते हैं ये Eco Friendly होते हैं, क्योंकि जो नॉर्मल सेल हैं गाइज़ उनको आप जो है करीब छः आठ महीने चलाते हैं, उसके बाद में आप उन्हें फेंक देते हैं किसी लैंडफिल में जाके। ये टॉक्सिक जो हमारा वेस्ट है ये पोल्यूशन फैलाता है। तो Rechargeable cell अगर आप ले लेते हैं तो आराम से पाँच छः साल दस साल कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको लॉन्ग टर्म इसका रिजल्ट देखना है तो आई बटन या डिस्क्रिप्शन के अंदर जो है वीडियो आपको जाके मिल जाएगा। इसके अलावा कई ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे wireless keyboard and mouse होता है, उसमें तो मतलब हर दस पंद्रह दिन के अंदर सेल डलता है, तो आप अगर रेगुलर सेल इस्तेमाल करते हैं तो आप परेशान हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो है हम यूज़ करेंगे Rechargeable cell. लेकिन एक चीज़ जो है Rechargeable cell के साथ में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, that is charging. अब पहले क्या होता था गाइस कि मैं जो है वो कुछ इस तरह के जो चार्जर हैं ये यूज़ करता था। अब पहले मार्केट में इसी तरह के चार्जर मिलते थे, खास कुछ ऑप्शन नहीं था, ये नॉर्मल सस्ते वाले चार्जर हैं। इसके बाद में मैंने ख़रीदा ये, ठीक है, ये है Envie का USB smart charger. अब ये चार्जर मैंने क्यों ख़रीदा उसको समझने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये जो पुराने स्टाइल के जो चार्जर हैं इसके अंदर क्या कमियां हैं, इनको जो है मैंने क्यों पीछे छोड़ा। तो आइए ये जो चार्जर है इसके अंदर हम कुछ सेल लगा लेते हैं। गाइस जो दोनों चार्जर हैं उसके अंदर मैंने यहाँ पे एक एक सेल लगा दिया है। आइए इसको चार्ज करने की ट्राई करते हैं और आप देख सकते हैं कि इस तरह के ये जो चार्जर होते हैं ये सेल को चार्ज नहीं कर रहा है, ठीक है, क्योंकि ये जो ओल्ड स्टाइल के जो चार्जर हैं गाइस ये बने होते हैं पेयर चार्जिंग के लिए। मतलब दो सेल जो है जब आप कम से कम डालते हैं तब दोनों सेल के लिए यहाँ पे एक कॉमन एलईडी होती है। तो आइए हम यहाँ पे दूसरा सेल लगा देते हैं। दो सेल मैंने लगा दिए, इसको मैंने कर दिया यहाँ पे चार्जिंग स्टार्ट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एलईडी इंडिकेटर है ये ब्लिंक होने लगा है, थोड़ा सा डिम इंडिकेटर है, तो ये जो चार्जिंग है ये स्टार्ट करने लगा है। अब क्या होता है, कई बार जो डिवाइसेस होते हैं या बच्चों के खिलौने होते हैं उसमें तीन सेल लगते हैं, तो अगेन वही प्रॉब्लम, अगर आपको odd number of cell charge करना है या फिर Single Cell Charge करना है तो इस तरह के जो चार्जर हैं ये चार्ज नहीं करेंगे। अब चार्ज नहीं करेगा वहाँ तक तो ठीक है, लेकिन इसमें और एक जो है दिक्कत है वो जुड़ी होती है। कई क्या होता है, हमें कई बार जो है ना Dissimilar cells चार्ज करने होते हैं, अलग-अलग सेल्स चार्ज करने होते हैं, या फिर अगर हमारे सेल्स जो हैं सेम हैं तब भी इनके जो स्टेट ऑफ चार्ज हैं वो अलग-अलग हो सकता है। अब ये हो सकता है कि पर्टिकुलर एक जो सेल है इसके अंदर वो आधा खाली है, एक सेल बिल्कुल डीप डिस्चार्ज में हो गया है। तो ये जो पेयर चार्जिंग वाले जो चार्जर है ना, जो डम चार्जर्स हैं, ये क्या करते हैं कि सभी ये जो पेयर है इसका जो कंप्लीट सेट बना हुआ है उन दोनों को एक ही समान जो गति में जो चार्ज करने लगेगा। तो यहाँ पे जिस सेल में चार्जिंग की आवश्यकता कम थी, हो सकता है वो सेल ओवर चार्ज होने लगे, ओवर हीट होने लगे और इसकी वजह से इसकी जो सेल की लाइफ है ये कम हो जाती है। तो आइए गाइज़ यहाँ पे हमारे स्टार ऑफ द शो को इंट्रोड्यूस करते हैं। ये है Envie का SprintX USB type charger. और ख़ास बात यह है कि इसमें आप कोई भी USB पोर्ट लगा सकते हैं। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि कंपनी ने यहाँ पे एक टाइप सी का ऑप्शन दिया है और एक माइक्रो USB का ऑप्शन भी दिया है। हालांकि मेरे पास में इस तरह के मल्टीपल पीसेस हैं, दो तीन पीसेस में यूज़ कर रहा हूँ। सभी जो इस तरह के चार्जर हैं मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदे हैं। अगर इस रिव्यू के एंड में आपको ये चार्जर पसंद आता है तो आपके लिए जो अफिलिएट बाइंग लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन या फिर फर्स्ट कमेंट में इंतज़ार कर रहे हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं। अब ये जो चार्जर है गाइस, इसके अनबॉक्सिंग में हम वक्त बर्बाद नहीं करेंगे। इस तरह का सिंपल बॉक्स आपको मिलता है, यहाँ पे कुछ चार्जिंग केबल्स वगैरह मिलती हैं, तो इस तरह का सिंपल चीज़ें हैं, यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस वगैरह लिखे हैं, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। आइए सीधा आ जाते हैं चार्जर के ऊपर। तो गाइज़ यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारे जो Dissimilar सेल्स थे या फिर अलग अलग स्टेट ऑफ चार्ज के सेल्स थे, उनका जो हमारा सॉल्यूशन है वो ये चार्जर कर पाता है या नहीं। तो यहाँ पे जो बिल्कुल अलग अलग तरह के जो सेल हैं इनको मैं इस चार्जर में लगाने वाला हूँ। उससे पहले हम ये चार्जर को स्टार्ट करने के लिए इसके अंदर एक USB केबल लगा लेते हैं। तो मैं यहाँ पे मोबाइल चार्जर का यूज़ करूँगा। USB पोर्ट का फ़ायदा ये है कि आप इसको किसी पावर बैंक से चला सकते हैं, लैपटॉप से चला सकते हैं, कंप्यूटर से चला सकते हैं या फिर मोबाइल फ़ोन के चार्जर से चला सकते हैं। तो इसमें से कोई भी एक पोर्ट हमें कनेक्ट करना है, जैसे आप टाइप सी कर दीजिए, और अगर आप दोनों भी लगा देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, डबल पोर्ट भी आप लगा के इसके अंदर जो काम है वो चला सकते हैं। तो ये जो है मैंने लगा दिया डबल पोर्ट और हमारा जो चार्जर है वो स्टार्ट हो चुका है। तो आइए अभी इसके अंदर हम जो है बिल्कुल रैंडमली अलग अलग कंपनीज अलग अलग कैपेसिटी के सेल जो है वो लगाना स्टार्ट करते हैं। तो एक मैंने ये डबल ए लगा दिया और ये जो चार्जर है गाइज़ ये डबल ए और ट्रिपल ए, मतलब जो बड़े वाले सेल हैं और जो छोटे हैं दोनों को एक्सेप्ट करता है। तो यहाँ पे हम अलग अलग तरह के जो सेल हैं इनको मिक्स कर देंगे। आप देखिए यहाँ पे फ़ायदा किस तरह से है कि ये एक सेल भी चार्ज करता है, ठीक है। अगर इसमें Single सेल होता है तो भी चार्ज करता है और हर सेल को जो है इसका एल सी डी इंडिकेटर खुद का अलग अलग दिया हुआ है, तो उस हिसाब से ये चार्ज करता है। आइए ये भी लगा लेते हैं। और अभी ये जो एवरीडे के मैंने रिसेंटली ख़रीदे थे नए सेल हैं ये, अगर इनका रिव्यू आपको देखना है एवरीडे के सेल्स का तो आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। काफ़ी अच्छे सेल हैं, इनके भी बाइंग लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो जाके आप देख सकते हैं। तो ये हमने बिल्कुल अलग अलग कंपनी के अलग अलग कैपेसिटी के जो सेल हैं वो लगा दिए। अब यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस कर रहे हैं, ये जो एनलूप का सेल था गाइस ये ऑलरेडी चार्ज था। तो अब यहाँ पे देखिए जो चार्जर है इसको पता चल गया है कि ये ऑलमोस्ट जो है करीब करीब फुल चार्ज है। तो ये जो इसका जो स्टेटस इंडिकेटर है, ठीक है, वो बिल्कुल फुल की तरफ जा रहा है, मतलब एक डेढ़ मिनट दो मिनट के अंदर इसकी जो चार्जिंग है वो रुक जाएगी।
सेल को ये ओवर चार्ज नहीं करेगा। वैसे ये जो दोनों हैं इसमें भी ऐसा ही डिफरेंस आया है, ठीक है। यहाँ पे ये भले ही सेम कंपनी के हैं, सेम कैपेसिटी के हैं, मैं नाम जो है आगे कर देता हूँ, ठीक है। ये जीपी के दोनों हैं तो भी इनके स्टेट ऑफ चार्ज में फ़र्क है। एक जो सेल है वो लगभग पूरा चार्ज है, एक यहाँ पे जो है मीडियम है। तो इस तरह से ये जो चार्जर की जो खासियत है कि ये हर सेल को उसके वोल्टेज के अनुसार बढ़िया से चार्ज करता है, किसी भी सेल को ओवर चार्ज वगैरह नहीं करता। तो ओवरऑल मैं जो है ये चार्जर जो है इस तरह का स्मार्ट चार्जर, इसके साथ में काफ़ी खुश हूँ। मेरे पास में दो तीन पीस हैं, अगर आपको लेना हो तो अफिलिएट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हालांकि किसी कंपनी को मैं ऐसे स्पॉन्सर या फिर कोई तारीफ़ वगैरह नहीं कर रहा हूँ, पर्सनल यूज़ के लिए जो चीज़ें मैं ख़रीदता हूँ उसका रिव्यू आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाता है। इसी तरह के गैजेट रिलेटेड अगर आपको रिव्यूज़ और देखने हैं तो यहाँ पे और यहाँ पे कुछ कार्ड्स आ जाएंगे। डायरेक्टली इन कार्ड्स के ऊपर क्लिक करके आप और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के ऊपर जा सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.